मद्यप्रदेश की सबसे बड़ी किराना मंडी इतौर के सियागंज बाजार में जैपूर का एक व्यापारी चालीस करोर रुपे की ठगी करके भाग गया दिल्ली के इंपोर्डरों ने इतौर के सियागंज असोसियेशन में आकर गोहा लगाई असोसियेशन के पदाधिकारियों को भी इस बात की जानकारी नहीं थी कि कोई व्यापारी विगत तीन महा से बाजार में कम दामों में व्यापार कर रहा था फ्रोट व्यापारी यहापर सूखे मेवे 20-30 रुपय किलो कम दाम में बेच रहा था जिसके चक्कर में कुछ दलाल फस गया और यहाँ का व्यापार प्रभावित किया साने व्यापारियों का कहना है कि सुखे मेवो में प्रॉफिट ही 2-3 रुपए किलो का होता है और वो व्यापारी 20-30 रुपए किलो कम दाम में बेच रहा था जिससे यहां का व्यापार बुरी तरसे प्रभावित हो गया है हलागि दिल्ली के इंपोर्टरों की असोसियेशन अपनी स्थर पर मदद कर रहा है विगत तीन महापूर्व जेपूर का एक व्यापारी जो अपने को जेपूर का व्यापारी पता था वो इंदूर में व्यापार करने के लिए यहां पर आया कि ऐसा ग्यात हुआ है कि उसने दिल्ली के इंपोर्टरों से 30-40 करोड रूपे का माल लिया और पूर्ण स्योजी तरीके से यह जानकारी हमें मिलिये उनके जो एक ब्रदर दिल्ली में था वो एक जेपुर में एक इंदूर में तीनों भाईयों ने मिलकर पेले व्यापारियो का इंपोर्टरों का विजवाज जीता कुछ कांटिटी में माल लेते थे उसका पेमेंट करते दिल्ली में धीर धीर उनों विजवाज जीता उसके पस्चाद उन्होंने यहां पर जो माल बुलाके दस से 15 रूपे किलो 20 रूपे किलो जिनका मार्जिन व्यापारियों को बिलना प्तारम हो गया बिगत 20 दिन में इन्होंने दिल्ली के करीब लगबग लगबग जितने भी वड़े वैपारिये से 30 से 40 लोड़ों का माल लिया सब मंडियों में इन्होंने माल बेचा नगत माल बेचा उसके बाद यहां से दुकान बंद करके बिगत दो दिनों से गाय यदि उन गोदामों में कुछ माल रहेगा तो कानूनी प्रिक्रिया जो भी रहेगी कानून के दारे में जो रहेगा एसुसेशन पूरी तरीके से उनकी मदद करेगी बिगत दो दिनों से हमारे एसुसेशन के सब बदादिकारी इंपोर्टरों की मदद करने के लिए साथ मे और जो मदद होगी व्यापारीयों की इंपोर्टर होगी उनकी मदद पूरी दरीके से सुज़न करेगा आपका नाम से दीरश खंडलवार उपात्यर चिंदा सियागा जोलसिर के राना मर्चेंड इसुज़सर दोपार नियूस के लिए संजय अगरवाल के साथ स्वदेश करके रपूर्ट